इस वीडियो में हम बात करने जारहे हैं दो मसायल के हवाले से एक बैक्तेरियन गोल्ड वो क्या है कब से है और उसकी इंपोटेंस क्या है और उसकी वेल्यू क्या है और तालबान इसके पीछे क्यू पड़े और इंटरनेशनल मार्कीट वाले इसके पीछे क्यों पड़े और सबसे इंट्रेसिंग सी बात इंडियन्स का इसमें क्या जाए कि इंडियन्स बार-बार बेक्टेरियन गोल्ड के बारे में चाप रहे हैं उन्होंने आकर यहां पर excavation की जोजियान के करीम और वहां पर जब उन्होंने excavation की तो उन्हें कुछ गोल्ड वगेरा पीसेज मिले और उसे केते हैं एक सेंचरी के करीब जाती है जब इसकी कारबान डेटिंग की गई तो तकरीबन यह एक सेंचरी तक जाता है मतलब फर्स सेंचरी से यह गोल्ड यहां पर पड़ा हुआ है अब यहां पर यह गोल्ड किस ने रखा कहां से रखा इसके बारे में डिस्कुस कर लेते हैं यू कहल तेरा के कुछ लोग थे वो आबाद थे उन पर जब भी कोई हमला करता था तो वो कोशिश करते थे कि अपना सोने की चीज़ें या वेल्यूइबल एसिट्स है वो जमीन के अंदर छुपा दे और जिसके बाद वो वहां से फरार हो जाते थे यहां हो सकता है कोई नेच्रल क्ल देते हैं और उसके बाद हम इसे एक्सकेवेट करके निकालने की कोशिश करते हैं अब बहुत सारी गुफा हैं वगेरा हैं जो जमीन के हमने खो दिया उसके बारे में हमें साइंटिफिक रिसर्च भी मिलती है साइंस के लिए भी वह काफी इंपोर्टेंट हो दी क्यूंकि कि कुछ केव हमने खोली हैं वहां से हमें होमो सेपियंज और पिछले मॉंकी के बारे में पता चला है कि कोई से एप्स एवाल हुए हैं हुमन्स में वगएरा वगएरा सो इसी तरह से यहां पर भी रशेंज ने आकर जब एक्सकेवेशन की तो उन्हें गोल्ड मिला और इस अगर अगर आफगानिस्तान की जमीन के लिए तो आप सोच ले कि अफगानिस्तान को और किसी से पैसे मागने की ज़रूत ही नहीं है इसलिए तालबान का सबसे बड़ा खचया यही था कि यह बैक्टेरियन गोल्ड कहीं अश्रफ गनी अपने साथ ले तो नहीं गया इसका मसला क्या था क्योंकि सोवेट जूनियन के बाद यह बैक्टेरियन गोल्ड गुम हो गया था 2003 में जाकर यह दुबारा दिखाई दिया है कि यह बैक्टेरियन गोल्ड मौजूद था तालबान ने जब 15 अगस को अफगानिस्तान पे टेकॉन किया काबुल फत्य है तो सबसे पहले तालबान यही कढ़ी डूण रहते हैं कि यह बैक्टेरियन गोल्ड कि दर गया कहीं आश्रफ गणी ले तो नहीं गया अगर अश्रफ गणी यह बैक्टेरियन गोल्ड ले जा था अपने साथ तो फिर तालबान बड़ी सक्ती से निपट थे सब लोगों के साथ लेकिन उन्हें अब ये बैक्टेरियन गोल्ड वापस मिल गया है इसलिए जो लोग रो रहे थे ना कि काबूल के एरपोर्ट पे जाज तूट गये तालबान को कुछ नहीं मिला तालबान को इसकी परवा भी नहीं थी क्योंकि उनकी सारी नजरे बैक्टेरियन गोल्ड के उपर थी अब तालबान की जो हिस्ट्री और कल्चरल मेनेजमेंट की जो मिनिस्ट्री है उस सारे ने दुबारा से कोशिश किये कि सारा का सारा वेक्टेरियन गोल्ड ढूंडा जाए और बहुत बड़ी तादाद में यहाँ पर वेक्टेरियन गोल्ड मोजुद है उस टाइम पे जब सोवियेट्स ने एक्सकेवेशन की थी उन्होंने तो 1% भी एक्सकेवेशन नहीं की थी और उन्हें इतना वेल्यूबिल एसेट्स मिले और जिसकी कारबान डेटिंग भी नहीं हुई थी कोई ज्यादा रिसर्च प्रोसेस पे नहीं केरियाउट किया गया बलके उस टाइम पे तो सारी लोग जंगों में मस्रूफ हो गए थे वरना अगर इस पर काम होता तो आज बड़ा कुछ मिल सकता था लेकिन अब जब अफगानिस्तान के अंदर अमन है तालबान फुल स्केल एक्सकेवेशन करने की कोशिश करने की कि बेक्टेरियन गोर्ड को निकाला जाए और अब इसके हवाले से वो तालबान सुच रहे कि इसका म्यूजियम भी बनाया जाए ताके लोगों से पेसे कमाये जाए या फॉरेन अरजाना चाहे और दूसरी इंट्रेसिंग सी बात यह है कि बेक्टेरियन गोर्ड को कभी किसी ने ज्यादा देखा नहीं है कुछ पुरानी सी तस्वीर है अगर इस वक्त भी तालबान आक्शन करते हैं आक्शन ना कहें तो यू कहें कि म्यूजियम में रखके ओपन करते हैं दुनिया भर के historical archaeologists भागते हुए आएंगे बेक्टेरियन गोर्ड को देखने के लिए क्योंकि ये काफी valuable जी चीज थी आप तालबान को पता चल चुका है कि ये Central Bank में बढ़ा हुआ है और अब तालबान इसे बिलकुल अलग जगा पर प्लेस करने की कोशी करें 2003 में प्रोजेक्ट बनाया था अश्रफ गनी की हुकूमत ने और आमीद करजे की गौर्मिंट ने के एक म्यूजियम बना जाएगा वह पर रखा जाएगा वह उसे complete ना कर सके यह हमारे पुर्खों की कमाई है अब तुम बताओ कि तुम्हारे यह भगवान किदर किदर खुसे हुए है मुझे यह समझ में नहीं आता जब भी जहां भी कुछ भी निकलता है ना इंडिया क्लेम करने जाता है कोहिनूर के उपर इंडियन्स का किले में अब कोहिनूर तुम्हारा कब से हो गया कोहिनूर यहां से कंधार से निकला था फिर हिंदुस्तान पोजा फिर हिंदुस्तान से वापस कंधार पोजा फिर कंधार से वापस हिंदुस्तान से गया और फिर हिंदुस्तान से ये गया बरतानिया अब ये कोहिनूर इनका होगा ये PK वाले attitude है इनके ये सारी civilization बनाई ही मुस्लमानों ने थी इनके लिए ये कैसे हो गया अब बरतानिया के साथ बड़े legal cases लड़ना है कि कोहिनूर हमारे हवाले कर दिया जाए जबकि ये सारा कोहिनूर वगयरा तो मुस्लमानों की property है इनको क्यों दी जाए अच्छा कर रहा है बरतानिया इनके वाले कुछ नहीं कर रहा है जब बरतानिया को मुस्लमान फत्या कर लेंगे तो इन्शाला ये हमारे पास ही आ जाएगा अब इन्डिया पांच दिनों से आठ दस आर्टिकल न्यूज पिपर्स में लिख चुका है कि ये बेक्टेरियन गोल्ड हमारा है तालिबान को इसमें हमें शेयर देना चाहिए ये वो बगेरा और तालिबान का सबसे बड़ा डर भी यही था कि कहीं ये अश्रफगनी इन्डियन को बेच कर तो नहीं चला गया हाओएवर तिंग्स आउट वेरी वेल फॉर तालिबान के बेक्टेरियन गोल्ड उनको मिल गया है और इनके माली मसाहिल भी काफी जएदा हल हो गय है यूएन की हल्प के बाद अब इन्डियन को सिंपल सा पेगाम है जो बेक्टेरियन गोल्ड के उपर आखे दार के बेठे हुए है के भाई ये बेक्टेरियन गोल्ड आपकी मिलकियत नहीं है ये पर्शियन, सिथियन, पार्थियन और रोमन के यहां पर आने जाने से बना हुआ था ये बेक्टेरियन गोल्ड वहां से आया हुआ था अगर इसका कोई जिमेदार बन सकता है या कोई इसके उपर हक जमा भी सकता है तो वो चाइनीज है जो कांदेरा से उपर से आये थे तिब्बत के यहां से और दूसरे हो सकते हैं पर्शियन्स हो सकते हैं पार्थियन्स हो सकते हैं यह तुर्के हो सकते हैं जो यहां से ही पेदा हुए थे अफगान हो सकते हैं क्योंकि इस वक्त अफगान की जमीन है यह रो कोड़ी के इलावा और ज्यादा मेधनियात भी मुझूद है जो तालबान एक्सप्लॉइट कर सकते हैं आने वाले दिनों में यहां पर एक छोटी सी क्लियरिफिकेशन देता चलूँ जब तालबान ने एक बुद्धा का बड़ा स्टेचू तोड़ा था और इंटरनेशनल कम्यूनिटी में कोरा मच गया था कि तालबान देखो कितने रेडिकल है कि बुद्धा की स्टेचू को भी नहीं छोड़ा और यह इसलाम की वज़ा से हुआ यह बात थोड़ी सी क्लियर करता चलूँ कि तालबान ने वो जो बुद् हरिटेज वालों के दर्मियान एक मौहिदा भी तेप आ गया था कि हम इसे संबाल के रखेंगे और इसे दुन्या को दिखाएंगे और टूरिजम बढ़ेगी अफगानस्तान के दर्मियान मुला उमर ने यह का कि देखो आप यूएन वाले हो आप वर्ल्ट हरिटेज वाले हो आप आ रहे हो हमें रिकॉग्नाइज भी करे हो देख भी रहे हो और हम आपके साथ वेल ट्रीट कर रहे हैं तो प्लीज आप हमें रिकॉगनेशन दे दो या थोड़ी बहुत एड दे दो ताकि हम्मारे यहां लोगों की गुर्बत हो रही है और लोगों हमारे पास इतना पैसे भी नहीं यijn के इसकूल चला सके काही सारे इसकूल बन्द हो गए ते टालबान गुहरम chili यह इनुक्त के अलोन 타ल्बान के लिए भी नहीं फिर जा उनुक्त पांड चाहिए तो UN वालों ने पलटकर जवाब ही न दिया और वह अपने काम में लग घय इसलिए आया त तालबान को गुसा और बुलाई टेंक और फोड़ दिया बुद्धा तो यहां पर लोगों को बड़ी कर्फूजन है कि तालबान इसलाम की वज़ा से यह सब कुछ करते हैं नहीं ही वो मसला हुआ था खाने पीने की वज़ा से और किसी को शक है ना तो फॉक्स न्यूज के प होने की वज़ा से वो तालबान काफी ज्यादा मोडरन थे आज के तालबान से आज के तालबान तो मुझे लगता है बिक्टेरियन गोल्ड वाले मामने में बड़ा इशू खड़ा कर देंगे कि आप म्यूजियम कैसे बना रहे हो लेकिन उस टाइम के तालबान ऐसे नहीं तो दुन्या ने जिन तालबान के ऊपर हमला किया कि ये एक्स्ट्रीमिस्ट थे बनाने की कोशिश कशिश करेंगे बाराक, वनमे नब ये करना में गेंगे और बिशाँ खाहि सुटेंगे